नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी खास पेशकर्ष एक कहानी किताब से में आज हम आपके लिए जिनकी पुस्तक लाएं हैं वे वरिष्ट पत्रकार लेखक फिल्म पर सरवोत्तम लेखन के लिए और साथ ही राष्ट्रिय फिल्म पुरस्कार के स्वर्ण कमल से सम्मानित अनंत विजे की पुस्तक है जिसका नाम है अमेठी संग्रा एतिहासिक जीत अनकही दास्ता ये इन दिनों काफी चर्चा में भी है इस मुस्तक में अमेठी के इतिहास के साथ ही स्मृती इरानी की वर्ष 2014 से 2019 की संगर्ष यात्रा की भी चर्चा बेहदबारी की ढंग से की गई है लेखक ने स्मृती इरानी की विजे के कारकों को समझाने के बहाने भारती राजनेतिक दलो और नेताओं की कारशेली राष्ट्रिय स्वंद सेवक संग की दूर द्रिष्टी भाजपा की रणनीती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी की लोग प्रियता दांदी परिवार की ताकत का मिथक और शेत्रिय दलो की स्वार्थ का लेखा जुखा तो लिया है स्मृती रानी की रड़नीतिक व्यवारिक और राजनीतिक कारशेली को भी शुक्ष्मदा से यहां खोला गया है साहित्य प्रेमी पाठकों के लिए अमेठी संग्राम पुस्त का एक अंश है वि चार भी चुनौती लेकर खड़े होने के पहले वर्षों तक अर्ध जागरत अवस्था में फैलते रहते हैं राश्ट्र कवी रामधारी सिंग दिनकर ने आज से 63 साल पहले अपनी महत्वपुन्कृती संस्कृती के चार अध्याय में ये बात खुलकर लिखी थी दिनकर के इस पंक्ती को अमेठी के 2019 के लोकसभा चुनाओं के अतिहास एक नतीजों से जोड़ कर देखे तो ये बात सपष्ट हो जाती है कि 2019 में भारतिय जंता पाटी की उमीदवारस मृती राने की जीत किसी क्रांती से कम नहीं थी इसमें एक परिवार के एक अधिकार के खिलाफ अमेठी की जंता की बगावत भी शामिल है पाँच सालों में एक विचार का चुनोती बनकर खड़े हो जाना भी इसका ही हिस्सा है तो ये भी कि सालों से इस्थापत विकास वो परिवार का सामराज्य जैसी मानताएं कितनी भिन्नती अन सभी बातों का बखुबी से इस किताब में वर्णन किया गया है अनंत विजय के द्वारा लिखी इस किताब का प्रकाशन एका प्रकाशन के तहट किया गया है अगर आप इसे पढ़ने का मन बना रही है तो आप अपने नजदी की बुक स्टोर पर जाकर असान होंगे आपके साथ आने साहित्तिक जानकारियों को लेकर बस आप यूँ ही जुड़े रहे हैं हमारे चैनल मीडिया दर्बार के साथ धन्यवाद